हैलो फ्रेंड, वेलकम है आपको हमारे इस किचन में। तो फ्रेंड, आपने इस कटहल का सब्जी तो बहुत बार खाया होगा, लेकिन कटहल का बीज का सब्जी किस किस ने खाया है आप कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर देखिए कटहल का पका हुआ कटहल है जिसका मैं बीज इस तरह से बाहर निकाल ले रही हूँ। और ये जो येलो येलो दिख रहा है ये खाने में बहुत स्वीट होता है फ्रेंड, तो आप उसको खा सकते हैं, फेंकिएगा नहीं। तो यहाँ पर देखिए बीज मैं अलग कर ली हूँ और ये जो येलो येलो सा दिख रहा है बहुत मीठा लगता है, बहुत खाने में टेस्टी लगता है, तो इसको आप फेंके नहीं। तो यहाँ पर देखिए बाकी हम बात करते हैं अपना काम की। तो यहाँ पर देखिए बीज निकाल लिए हैं और सरसों तेल में डाल दी हूँ कढ़ाई में और इसे हमें फ्राई कर लेनी है पहले बीज को। तो यहाँ पर काफ़ी सारे शोर आपको जा रही होगी फ्रेंड, क्योंकि काफ़ी सारे यहाँ गाड़ियाँ आती रहती है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हम ढककर फ्राई कर लेंगे कि बहुत ही उड़ रहा था जब मैं कढ़ाई में डाली थी तो। तो यहाँ पर ढककर अच्छी तरह से हमें पका लेनी है बीज को। तो हम अच्छी तरह से पहले तेल में फ्राई करेंगे। तो ये सब्जी ना सरसों तेल में ज़्यादा टेस्टी बनता है फ्रेंड, तो आप जब भी बनाएं तो सरसों तेल में ही डालें। बाकी जो तेल बचा है उसमें हम एक चम्मच जीरा डाल देंगे और कटहल का सब्जी है तो थोड़ा सा हींग हम ज़रूर डालेंगे, क्योंकि हींग ज़रूरी है इसमें डालना। और एक तेज़ पत्ता हम डाल देंगे तड़के के लिए, बस इतना ही काफ़ी है। उसके बाद जो मैं दो प्याज यहाँ पर इस तरह से स्लाइस में लंबा लंबा कट कर ली हूँ, उसको हमें डाल देनी है और अच्छी तरह से भून लेनी है। जब तक हमारा प्याज भुना रहे तब तक हम दो दो से चार तेज़ पत्ता ले लिए हैं, एक चम्मच धनिया का बीज और आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच जीरा ले ली हूँ। थोड़ा सा देखिए मैं यहाँ पर अदरक भी डाल रही हूँ और हल्दी पाउडर एक चम्मच डाल रही हूँ। अगर आप लहसुन खाते हैं तो लहसुन ज़रूर डालें, इससे बहुत टेस्टी होता है। और जितना आप तीखा खाते हैं उसके हिसाब से मिर्च भी डाल दें। यहाँ पर एक मैं छोटा सा प्याज इस तरह से कट करके डाल दे रही हूँ और थोड़ा सा पानी डाल करके हमें फ्रेंड इस तरह से पीस लेना है इसको। तो बहुत टेस्टी हमारा घर का मसाला तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए और प्याज भी हमारा भुना गया है। अब इसके अंदर जो फ्राई करके हम रखे थे ना कटहल का बीज, तो उससे हमें डाल देनी है। तो उसको हमें इस तरह से मिक्स कर देंगे प्याज के साथ और साथ में मसाला भी हम डाल देंगे जो पीस कर अभी दिखाई थी। तो उसको भी हमें मसाला को भी लो मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से भून लेनी है और साथ में मैं टेस्ट के हिसाब से नमक भी डाल दूँगी और सबको एक साथ मैं कुछ देर के लिए ढककर छोड़ दूँगी लो मीडियम फ्लेम पे। उसके बाद देखिए मसाला हमारा भुना गया है, बिल्कुल रेडी है भुना करके। तो आप चाहें तो इसे कुकर में भी पका सकते हैं, क्योंकि कटहल का बीज ना जल्दी सींचता नहीं है, तो पकाने के लिए आप कुकर में ज़रूर पकाएं। तो यहाँ पर देखिए मेरे से नहीं सींचता है तो मैं यहाँ पर कुकर में डाल करके एक सीटी लगा दूँगी, थोड़ा सा पानी डाल दी थी। और यहाँ पर देखिए एक विसिल लग गया है और उसके बाद हमें यहाँ पर आपको दिखाती हूँ, जब विसिल निकल गया उसके बाद तो इस तरह से बनकर तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं चावल में ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड, तो आप जब भी बनाए तो चावल के साथ खाएं। तो इसके साथ आप चावल ज़रूर बनाकर तैयार करें। ऐसे रोटी में भी अच्छा लगता है, लेकिन चावल में ज़्यादा अच्छा लगता है। तो वीडियो आपको अगर पसंद आई होगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक करें।